है। It seems to me, मुझे लगता है। It seems to me, it seems to me, मुझे लगता है। It seems to me. Next sentence है मेरे अनुभव में, मेरे अनुभव में। In my experience, in my experience, मेरे अनुभव में। In my experience. मैं अभी व्यस्त हूँ। I am busy right now, I am busy right now. मैं अभी व्यस्त हूँ। I am busy right now. मैं अभी व्यस्त हूँ। I am busy right now. Next sentence है क्या आप मुझे कॉल कर सकते हैं। अगर आपको कहना हो किसी से क्या आप मुझे कॉल कर सकते हैं, तो आप सिंपल बोलेंगे can you call me, can you call me. क्या आप मुझे कॉल कर सकते हैं। Can you call me, can you call me, क्या आप मुझे कॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है मुझे बाहर जाने दो, मुझे बाहर जाने दो। Let me go out, let me go out, मुझे बाहर जाने दो। Let me go out. अगर आपको दिखाना हो कि देखिए क्या हो रहा है, देखिए क्या हो रहा है, तो इसको English में बोलेंगे see what's happening, see what's happening. देखिए क्या हो रहा है, see what's happening, see what's happening. मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ। I wake up at five A M, I wake up at five A M. मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ। I wake up at five A M, I wake up at five A M. इसी तरह मैं रात दस बजे सोता हूँ, मैं रात दस बजे सोता हूँ। I sleep at ten P M, I sleep at ten P M. मैं रात दस बजे सोता हूँ। I sleep at ten P M. ठीक है, मैं रात दस बजे सोता हूँ। I sleep at ten P M. अगर आपको कहना हो मैं तुम्हारे घर आऊँगा, अगर आपको किसी से कहना हो मैं तुम्हारे घर आऊँगा, I will come to your house, I will come to your house, मैं तुम्हारे घर आऊँगा। I will come to your house. अगला सेंटेंस है क्या तुम आ सकते हो, क्या तुम आ सकते हो। Can you come, can you come, can you come, क्या तुम आ सकते हो। Can you come, can you come, क्या तुम आ सकते हो। अगला सेंटेंस है अगर आपको कहना हो मैं आऊँगा, मैं आऊँगा। I will come, I will come, मैं आऊँगा। I will come, मैं आऊँगा। I will come. अगला सेंटेंस है अगर आपको किसी से बताना हो कि मैं सच कह रहा हूँ, मैं सच कह रहा हूँ। I am telling the truth, I am telling the truth, मैं सच कह रहा हूँ। I am telling the truth. Next sentence है मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। I didn't do anything, I didn't do anything, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। I didn't do anything. और अगर आपको कहना हो किसी से आपसे मिलके अच्छा लगा, आपसे मिलके अच्छा लगा, nice to meet you, nice to meet you, आपसे मिलके अच्छा लगा, नाइस टू मीट यू, आपसे मिलके अच्छा लगा, नाइस टू मीट यू।
अगला सेंटेंस है वो लोग आएंगे। कहना हो किसी से वो लोग आएंगे तो आप सिंपल बोलेंगे they will come, they will come. वो लोग आएंगे, they will come, they will come, वो लोग आएंगे। ऐसा होता है, that happens, that happens. क्या आप जा रहे हैं? Are you going, are you going. क्या आप जा रहे हैं? Are you going. अगर आपको किसी से पूछना हो आपकी उम्र क्या है, आपकी उम्र क्या है, तो आप English में पूछेंगे how old are you, how old are you. आपकी उम्र क्या है, how old are you. मेरी उम्र सोलह साल है, I am sixteen years old, I am sixteen years old. मेरी उम्र सोलह साल है, I am sixteen years old. Next sentence है मान जाओ ना। अगर आपको कहना हो किसी से मान जाओ ना तो आप कहेंगे pretty please, pretty please, pretty please, मान जाओ ना, प्रीटी प्लीज। नेक्स्ट सेंटेंस है इसे अपने पास रखो, इसे अपने पास रखो, keep it with you, keep it with you. इसे अपने पास रखो, कीप it with you. अब नेक्स्ट सेंटेंस है इसे नीचे रखो, इसे नीचे रखो, keep it down, keep it down. इसे नीचे रखो, कीप it down. मैंने इसे रख लिया, मैंने इसे रख लिया। अगर आपको कहना हो कि मैंने इसे रख लिया, आप English में कहेंगे I keep it, I keep it. मैंने इसे रख लिया, I keep it. Next sentence है मुझसे वहाँ मिलना, मुझसे वहाँ मिलना, meet me there, meet me there. मुझसे वहाँ मिलना, मीट मी there. अब नेक्स्ट सेंटेंस है इन दिनों क्या हो रहा है। अगर आपको किसी से पूछना हो इन दिनों क्या हो रहा है तो आप English में पूछेंगे व्हाट्स अप these days. इन दिनों क्या हो रहा है, व्हाट्स अप these days. अब नेक्स्ट सेंटेंस है तुमसे मतलब, तुमसे मतलब, हम कई बार बोलते हैं ना तुमसे मतलब, none of your business, none of your business. तुमसे मतलब, none of your business, none of your business, तुमसे मतलब, नन ऑफ योर बिजनेस। बस बहुत हुआ, enough is enough, enough is enough. बस बहुत हुआ, एनफ is enough. अगर आपको कहना हो किसी से थोड़ी शर्म कर लो, थोड़ी शर्म कर लो, have some shame, have some shame, have some shame, थोड़ी शर्म कर लो, have some shame, थोड़ी शर्म कर लो, have some shame, थोड़ी शर्म कर लो। नेक्स्ट सेंटेंस है ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, this is a big deal for me, this is a big deal for me. ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, this is a big deal for me. Next sentence है अपनी ज़ुबान पर काबू रखो, अपनी ज़ुबान पर काबू रखो, control your tongue, control your tongue. अपनी ज़ुबान पर काबू रखो, control your tongue, control your tongue, अपनी ज़ुबान पर काबू रखो। नेक्स्ट सेंटेंस है बस थोड़ी देर और, बस थोड़ी देर और, जस्ट अ।